सब्सक्राइब करते हैं मैं आपको अच्छे तरीके से दिखा दूंगा तब तक के लिए आप वीडियो के यह अन तक बने रही और अगर आपने हुमरे चिनल पर नहीं तो इस लाइक श्यार के दिना और बेल एक नूट के दिना तक कि आपको लटेश ट्रूनिक वेशन मिल सक चले वीडियो को सुप करते हैं लेट स्टार्ट सुप्रेंस पहले तो आप इसमें देख सकते हैं यह है कॉन्सेस्टन का एचेक वान मॉदर बोर्ड जो कि आया थे फोर जेनेशन प्रसेसर इसमें लगाएंगे इसमें बहुत सा रिपोर्ड दिया हुए जो कि आप इसमें यह DDR3 है एंड इसमें उंडो 10 इस्टॉल कर सकते हैं चले मैं इसको अनबक्सिंग करके आपको दिखानेता हूँ तब तक लिए आप वीडियो के अंतक बने रही हैं चले इसको अनबक्सिंग करके मैं ख़लके इसमें कौनकोर सा पार्स मिलता है मैं आपको अच्छे दिगर स दिखानेता हूँ पहले तब देख सकते हैं इसमें एक CD tho दिया हूँ जो कि हम इसका डिटर्स पढ़कर जग पाईंगे और इसके साथ बहुत सारे डिटर्स पी दिया हूँ जो कि हम इसको पढ़कर सबीं को जग पाएंगे अंड इसमें एक साथ एक कोफर वी दिखा आ कि यह मुदर्बॉड है चीट वान में बहुत सारे पोर्ट लगा हुआ है जो कि आप इसमें देख सकते हैं कोईल है मॉसपैट है एंड फ्रिसर पोर्ट है इसमें भीजे पोर्ट है एंड दो टो यह PCI सलोट है जो कि इसके साथ एक साटा के पूल पर दिवा हुआ है एंड इ इसमें जो बीज का है यह ओडियो पोर्ट है और इसमें बहुत सारे देख सकते हैं इसमें बैट्रिक लगा हुआ है यह मॉदर्बॉड है पर हम आपको अच्छे तरिके से दिखा देता हूं तब तक के लिए आप वीडियो के एंद तक बने रही और इसके पहले हम सभी पा पिर उसके बाद एक कम्पूटर बिल्ड करेंगे मैं आपको अच्छे तरिके से बदा दूँगा इसके बाद आप देख सकते हैं यह इंटेल कमपैनी का आपको लगा कर देखा दूँगा आप इसमें देख सेते हैं यह आपएस कम्पानी जो कि AX65JINO है इस आपएस कम्पानी का SSD में दोनों केबूल लगता है एक टो साटा केबूल लगता है और एक टो केबिनेट का केबूल लगता है जो कि हम मदरबुर में कनेक्ट करके एक कम्पूटर बीड करेंगे उसके पाद आप दिश्केते हैं यह है DDR3 जो कि यह RAM है यह पिसे स्लोट में लगता है चलिए इसको अन्वर्सिंगर के मैं आपको अच्छे तिर्गे से दिखा देता हूँ मौदरबूर्ड ह81 पे दो टो रेम लगा सकते हैं जो कि 816 वी रेम तक हम लगा सकते हैं इसको आप देशकते हैं यह RAM कितना सॉप्ट है और देखने में कितना आच्छा रखता है यह DDR3 है जो कि मौदरबूर्ड ह81 पे लगाएंगे इसके बाद आप देशकते हैं यह जेप्रोनिक कमपानी का CPU फ्याँवर्ण का अच्छे दिखा देता हूं यह जेप्रोनिक का कॉंपानी का CPU Crane जो कि हम CP के उपर लगाती है और इसके नीचे जो थर्मा स्वेंश लगाकर इसको हम प्रसर ज्यादा हिट नहों पाए और लगाएंगे यह प्लान केतना कूल देता है और देखिने में बहुत अच्छा लगता है उसके बाद आप देशकते हैं यह है पावा सप्ले जो भी पावा सप्ले है हम कबिनेट के अंदर लगाएंगे और मॉदरबूर्ट पे करनेट करके एक कमबोडा बिल्ड करेंगे क्यास पावार के बूल का यह पोर्ट देख सकते हैं कुछ एटेप का होता है हम मॉदरबूर्ट में लगाएंगे इसमें फ्यान भी कोनेक्शन देखकर इसमें करनेट करेंगे और यह दो टो जो पिल देख रहे हैं इसमें हम आर्जिबी लाइट लगाएंगे और एक ठो आर्टि पहले तो आप इसमें देख सकते हैं अथी है consistent का 500 लिएक लेके में करनेट करेंगे और क्याबिनेट के थरह ऑची में होईर वाला है है इसका पर रहा है उल्ली 300 रूपे चलिए इसको उनबर्सिंग करके मैं आपको अच्छे तरीके से दिखा देता हूं इसका स्टैड और लोग बहुत अच्छा दे रहा है जो के इसमें आप देख सकते हैं इसका स्टैड जो टेप दिया हुआ है इसमें डेरेग हम इसको रखे इसको लगा सकते हैं आप इसमें देख सकते हैं यह कीबोर्ड जो कि वैड बना है यह यूएसब टेप दिया हुआ है जो कि आप इसमें देख सकते हैं इसके पाद आप देख सकते हैं यह है माउस जो कि वैड माउस है इसका प्रेस पर रहा है उल्ली 300 रूपे जो कि इंटरल कमप पगणने में भी बहुत अच्छा लगता है और इसका स्पीड बहुत अच्छा लगता है यह स्प्रोलिंग करने में भी बहुत अच्छा लगता है यह है RGB लाइट जो कि हम केमिनेट के अंदर लगाते हैं और इसका स्टैल लोग बहुत अच्छा देता है इसका प्रेस पड़ संग बजाएंगे चलिए इसको अन्वक्षिन करके मैं आपको अच्छे तरीके से दिखा देता हूं यह दो टो बॉक्ष दिया हुआ है जो कि आप इसमें देख सकती है इसका लुक और स्टाइल बहुत अच्छा लग रहा है मुझे इसका पॉर्ट भी देख सकती है एक ओडियो पॉर्ट है एक यूस्पी पॉर्ट है इस दोनों को हम कैबिनेट में लगाएंगे और यह दोनों को अच्छे तरीके से संग बजा देंगे इसका प्रेस पड़ रहा है उनली 600-700 में आपको मार्केट में अविलेबूल मिल जाएगा तो फ्रेंट्स इस वीडियो में आप देखें कि मैं सभी को अन्बक्सिंग करके आपको अच्छे तरीके से दिखा दिया हूँ नेक्स्ट वीडियो पे कैसे कंपोडर विल्ड करती है मैं आपको बारगे से बता दूँगा तब तक के लिए आप हमारे चैनल पे नहीं है तो एक लाइट शेयर और सुस्क्रेब कर देना और बेल अगे लोग किलिक कर देना तक कि आपको लिट्रस्ट अन्डगर्शन मिल सके और ऐसे ही चैनल को हमेशा सपोर्ट करते रहना और प्यार देते रहना चलिए अगले बडिवे मिलते हैं बाई बाई